Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे economics के महासंग्राम video के बारे में। महासंग्राम video का मतलब होता है रिवीजन क्लास, और ये 2023 की परीक्षाओं के लिए हमारे जो छात्र छात्राएँ economics लिए हुए हैं, ba 4th semester में हैं, उनको खास करके इस वीडियो से बहुत ही हेल्प होगी। तो economics में ba 4th semester के अंतर्गत आपको मुद्रा बैंकिंग एवं राजस्व के बारे में पढ़ना है। ठीक है, किसके बारे में पढ़ना है आपको? मुद्रा बैंकिंग एवं राजस्व। अंग्रेजी में क्या बोलते हैं इसको? Money banking and public finance. ठीक है, तो इसके बारे में आपको पढ़ना है। तो आइए चर्चा करते हैं कि आखिरकार कैसे कैसे प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं और उन प्रश्नों का उत्तर हमको कैसे लिखना है। सारी चीज़ें आपको स्क्रीन पर विजुअल होंगी और मैं एक प्रकार से आपको समझाने का प्रयास करूंगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे और उनके आंसर्स भी आपको दिखेंगे। यही प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। तो इन सभी प्रश्नों को आपको 2 से 3 बार एक बार से देख लेना है, पढ़ लेना है। तो आइए हम चर्चा करने का प्रयास करते हैं कौन कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं। देखिए, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मुद्रा को परिभाषित कीजिए। मुद्रा माने क्या होता है? मुद्रा माने होता है मनी, जिसको आप बोलते हैं। तो मुद्रा को परिभाषित कीजिए। मुद्रा क्या है? तो मुद्रा क्या है? एक प्रकार का प्रपत्र है। क्या है मुद्रा? एक प्रकार का प्रपत्र है जो क्या करता है, एक ऐसा प्रपत्र होता है जो विनिमय कार्य करने के साथ साथ, विनिमय माने क्या होता है, एक्सचेंज जिसको आप बोलते हैं, यानी कि आदान प्रदान करना, उसी को विनिमय कहते हैं। जैसे कि मान लेते हैं हमने 1 किलो चीनी किसी दुकानदार से लु-, अ, लिया, तो हमने एक प्रकार से 40 रुपये उसको दिए हैं, 40 रुपये मैंने उसको दिया तो 1 केजी चीनी हमको मिली। अर्थात ये क्या किया, 1 केजी चीनी के बदले हमने 40 रुपये उसको दिया, यानी क्या किया, हमने विनिमय किया। ये क्या हो गया, एक तो मेरा मुद्रा गई, मतलब मुद्रा के माध्यम से हमने चीनी ले ली। एक विनिमय यह भी होता है जब हमारे पास मान लेते हैं चावल है और आपके पास गेहूं है, ठीक है, तो गेहूं और चावल में आपस में मैंने बदल लिया, तो ये भी एक प्रकार से क्या हो गया, विनिमय हो गया। ये होता है वस्तु विनिमय। तो एक प्रकार से ये विनिमय के कुछ प्रकार हैं जो मैंने आपको बताए। विनिमय माने होता है कुल मिलाकर के एक्सचेंज करना, आदान प्रदान करना, ठीक है। तो विनिमय आपके समझ में आ गया कि क्या होता है। विनिमय का मतलब होता है आदान प्रदान करना। तो मुद्रा क्या है, एक प्रकार का ऐसा प्रपत्र है जो विनिमय कार्य करने के साथ साथ, यानी विनिमय का कार्य तो करता ही मुद्रा, इसके अलावा मूल्य संचय का काम भी मुद्रा करता है, यानी मूल्यों को इकट्ठा करना या मूल्य बताना किसी चीज़ का। मुद्रा का क्या काम होता है, जैसे कि 1 किलो चीनी 40 रुपए की है, तो ये भी एक प्रकार से मुद्रा का संचय हुआ, मूल्य का संचय हुआ। एक प्रकार से मूल्यों को बताना, मूल्यों को मुद्रा के अकॉर्डिंग निर्धारित करना, ठीक है कि भाई एक किलो चीनी की वैल्यू क्या है, वो मुद्रा ही निर्धारित करती है ना। ये मूल्य की गणना करना, ये सारे कार्य किसका होता है, मुद्रा का ही होता है। प्रोफेसर कीन्स बड़े अच्छे अर्थशास्त्री हैं, ये कहते हैं मुद्रा को परिभाषित करते हुए कि मुद्रा वह है जिसको दे करके ऋण तथा मूल्य संबंधी जो भुगतान होते हैं उन भुगतानों को निपटाया जाता है तथा जिसके रूप में सामान्य क्रय शक्ति का संचय किया जाता है। जबकि मिल्टन फ्रीडमैन कहते हैं कि मुद्रा क्रय शक्ति का अस्थायी निवास होता है। क्या होता है? क्रय शक्ति का मतलब खरीदने का अस्थायी निवास होता है, अस्थायी निवास नहीं, अस्थायी निवास, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो मुद्रा वह है जिसको दे करके ऋण या मूल्य संबंधी जो भुगतान होता है उसको निपटाया जाता है, जिसके रूप में सामान्य क्रय शक्ति का संचय किया जाता है। क्रय शक्ति माने खरीदने वाला, तो उसी को मुद्रा बोलते हैं। तो मुद्रा आपकी क्लियर हो गई, यानी मनी। अगला प्रश्न आप देखिए, तैयार कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पूंजीवाद से आप क्या समझते हैं? कैपिटलिज्म जो है उससे आप क्या समझते हैं? तो पूंजीवाद की बात की जाए तो एक आर्थिक प्रणाली है। पूंजीवाद क्या है? ये एक आर्थिक प्रणाली है, इकोनॉमिक जो सिस्टम है एक प्रकार का, तो ये पूंजीवाद कैपिटलिज्म जो है एक प्रकार से क्या है, ये एक प्रकार से इकोनॉमिक एक, एक प्रकार से सिस्टम बोल सकते हैं इसको, आर्थिक प्रणाली कह सकते हैं पूंजीवाद को, जिसमें क्या होता है कि आर्थिक गतिविधियों का संचालन बाजार की शक्तियों के द्वारा होता है। दूसरे शब्दों में इसी बातों को अगर हम कहें तो आर्थिक गतिविधियों का संचालन कीमत तंत्र के द्वारा किया जाता है और इस प्रणाली में संसाधनों पर नियंत्रण जो होता है निजी लोगों का होता है, लोग लाभ प्राप्त करने के लिए कार्य करते हैं इसमें, ठीक है। यानी जो भी उत्पादन के साधन होंगे उन पर सरकार का उत्तर, सरकार का आधिपत्य नहीं होगा, सरकार एक प्रकार सरकार के नहीं होंगी। जो उत्पादन के साधन है वो सारे के सारे साधन या उन पर प्रभुत्व जो होगा वो पूंजीपतियों का होगा, वो निजी होगा, वो प्राइवेट, यानी जिस भी क्षेत्र में आप देखिए या किसी देश की मैं बात करूँ अलग-अलग देशों की, तो अलग-अलग देशों में अगर वहाँ पर प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा है, मतलब प्राइवेट ही चीज़ें हैं, सरकारी हस्तक्षेप नहीं है उत्पादन के साधनों पर, तो वो देश एक प्रकार से पूंजीवादी देश कहलाता है। पूंजीवाद का मतलब सीधा सा होता है कि प्राइवेट चीज़ें ज़्यादा हो। जैसे अमेरिका जो है एक पूंजीवादी देश है, ठीक है, जबकि भारत कैसा देश है, तो मैं भारत को अभी थोड़ा देर बाद बताता हूँ, लेकिन सब उससे पहले अमेरिका आपका पूंजीवादी देश है। इसके अलावा मैं आपको बताऊँ रूस जो है एक समाजवादी कंट्री है, यानी कि साम्यवादी कंट्री है। और भारत की बात की है तो भारत जो है समाजवादी भी है और पूंजीवादी भी है, अर्थात भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो मिश्रित अर्थव्यवस्था है, कुछ पूंजी पूंजीवाद के विचार हैं और कुछ समाजवाद के विचार हैं। यानी यहाँ पर जैसे कि अमेरिका में आप देखिएगा तो प्राइवेट ही चीज़ें होंगी, प्राइवेट ही फैक्ट्रियाँ होंगी, प्राइवेट बस हैं, प्राइवेट ट्रेनें हैं, सारी चीज़ें प्राइवेट सेक्टर है। लेकिन अगर आप भारत में देखिएगा तो प्राइवेट भी है, सरकारी भी है, हर मामले में आप जाइएगा।
स्कूल यहाँ तक कि प्राइवेट सरकारी दोनों होते हैं, कॉलेज यूनिवर्सिटी हर एक चीज़। लेकिन अब अगर आप रसिया में जाएंगे, रूस में, तो वहाँ पर हर एक चीज़ सरकारी आपको दिखेगी। तो ये होता है पूंजीवाद। मतलब यहाँ पर जो, अ, प्र-, जो प्रणाली होती है पूरी की पूरी आर्थिक, उसका जो संसाधन होते हैं उस प्रणाली के अंतर्गत, उन संसाधनों पर नियंत्रण जो होता है, कंट्रोल, वो निजी लोगों के हाथों में होता है, यानी प्राइवेट सेक्टर के पास होता है। और लोग लाभ कमाने के लिए, लाभ प्राप्त करने के लिए ऐसा कार्य करते हैं, ठीक है, फैक्ट्रियाँ स्थापित करते हैं या कुछ भी जो कार्य करते हैं लोग लाभ प्राप्त करने के लिए करते हैं। लोक कल्याणकारी भावना यहाँ पर आपको नहीं दिखेगी, ठीक है। यहाँ पर बस केवल लाभ कमाने के चक्कर में ही सारी चीज़ें होती हैं। सभी को ध्यान नहीं रखा जाता कि भाई यहाँ फलाने का ध्यान रखना है और इनका भी ध्यान रखना है, ऐसी कोई चीज़ें नहीं होती यहाँ पर। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, तीसरा नंबर प्रश्न आप देखिएगा। थोड़ा सा मेरी आवाज़ मोटी लग रही होगी चूँकि गला थोड़ा सा ख़राब था मेरा। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। मुद्रा मान से आप क्या समझते हैं? मुद्रा मान को क्या बोलते हैं? मॉनेटरी स्टैंडर्ड बोलते हैं अंग्रेजी में मुद्रा मान को, ठीक है। तो मुद्रा मान एक ऐसी व्यवस्था है, एक ऐसा सिस्टम है मुद्रा मान या मॉनेटरी स्टैंडर्ड, जिसमें क्या होता है, जिसके अंतर्गत मुद्रा की क्रय शक्ति का मापन किया जाता है, साथ ही साथ मुद्रा के मूल्य को स्थिर रखने का प्रयास किया जाता है ताकि मुद्रा का मूल्य अगर स्थिर रहेगा। तो मुद्रा मान की मैं बात कर रहा था। मुद्रा मान जो है एक ऐसी व्यवस्था होती है जिसके अंतर्गत क्या होता है, मुद्रा की जो क्रय शक्ति होती है, जो खरीदने की जो पावर होती है, उसका मापन किया जाता है मुद्रा मान के अंतर्गत। यानी मुद्रा की क्या वैल्यू है उसको मापा जाता है, मुद्रा की वैल्यू को मापा जाता है, उसी को बोलते हैं मुद्रा मान, ठीक है। एक अर्थशास्त्री हैं जी एन होम, उन्होंने एक प्रकार से परिभाषा दी है जी एन होम ने या होम, तो इन्होंने कहा arthshastra के दृष्टिकोण से मुद्रा मान का अभिप्राय इस मुख्य पद्धति से है जिसके द्वारा प्रभावित अथवा प्रमाणिक मुद्रा की मात्रा एवं विनिमय दर नियंत्रित की जाती है। सामान्य शब्दों में इसी बात को अगर हम कहें तो हम ये कह सकते हैं कि मुद्रा मान के द्वारा किसी देश में उपलब्ध मुद्रा की क्रय शक्ति व विनिमय की जो दर होती है उसी की गणना की जाती है। कुल मिलाकर के सीधा सा मतलब यही होता है कि मुद्रा का मूल्य क्या है उसी को मापना मुद्रा मान कहलाता है। उसी की गणना, विनिमय की क्या दर है, यानी जो एक प्रकार से एक्सचेंज का जो रेट है वो क्या रेट है, और क्रय शक्ति यानी कि खरीदने की जो पावर है वो कितनी है उस मुद्रा की। तो एक प्रकार से इन दोनों की गणना की जाती है, गिनती करी जाती है मुद्रा मान के अंतर्गत, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसी व्यवस्था में, इसी व्यवस्था को मुद्रा मान कहते हैं।
चौथा क्वेश्चन आप देखिएगा, प्रश्न है पत्र मुद्रा मान से आप क्या समझते हैं? पत्र मुद्रा मान का मतलब क्या होता है? कागजी वाला जो मुद्रा होता है। तो पत्र मुद्रा मान मुद्रा मान का एक रूप होता है जिसमें विनिमय माध्यमों व क्रय शक्ति मापन में कागजी मुद्रा का उपयोग किया जाता है। जैसे कागजी मुद्रा जो होती है उसका उपयोग किया जाता है। आपको क्या पता है कागजी मुद्रा जो होती है वो एक प्रकार से केवल मानक मुद्रा होती है, ऐसा नहीं कि वो वास्तविक मुद्रा हो गई, ठीक है। पत्र मुद्रा प्र-, प्रमाणिक मुद्रा के रूप में कार्य करती है। पत्र मुद्रा देश की प्रमुख मुद्रा होती है जिसमें असीमित विधि ग्राह्य क्षमता भी होती है। पत्र मुद्रा मान को प्रतिबंधित मुद्रा भी कहा जाता है, ये बात भी ध्यान रखिएगा। ऑब्जेक्टिव में बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में होती है परीक्षा, तो उसमें ऐसे प्रश्न आते हैं। प्रतिबंधित मुद्रा किसे कहा जाता है, तो आप बताएंगे, अ, मु-, पत्र मुद्रा मान को प्रतिबंधित मुद्रा भी कहा जाता है और इसमें असीमित विधि ग्राह्य क्षमता भी होती है, क्योंकि स्वर्ण मान की तरह, यानी कि जो सोने का जो मान होता है, सोने की जो वैल्यू होती है, उसी की तरह जो पत्र मुद्रा मान होता है यह भी स्वतंत्र होता है, फ्री रूप से संचालित नहीं एक प्रकार से रहती है, यानी स्वतंत्र रूप से नहीं र-, संचालित हो सकता, चलाया जा सकता है, बल्कि इसका प्रबंधन इस-, जैसे जिस प्रकार से जो स्वर्णमान होता है वो एक प्रकार से स्वतंत्र स्वर्णमान की तरह यह स्वतंत्र रूप से संचालित नहीं रहती है, खास करके पत्र मुद्रा मान। जिस प्रकार से सोना जो होता है वो एक प्रकार से बदला जाता था, तो किसी भी सोने का वस्तु ऐसे कि एक रुपये का सिक्का उतने रुपए के बराबर हुआ करता था। तो ऐसे में ये मुद्रा ऐसी नहीं होती कि भाई जो सौ रुपये का नोट है वो सौ रुपये के बराबर ही होगा। सौ रुपया क्या उसी नोट को बोलेंगे? ऐसा नहीं है कि वो सौ रुपये के बराबर है, बस उसको एक सरकार के द्वारा प्रमाणित कर दिया गया है, उसको प्रमाण पत्र मिल गया है, तो इसीलिए इसको प्रमाणिक मुद्रा के रूप में भी जानते हैं हम, ठीक है। तो स्वतंत्र रूप से संचालित नहीं रहती जिस प्रकार से स्वर्ण मान रहता है, बल्कि इसका प्रबंधन किया जाता है, मैनेजमेंट किया जाता है। मुद्रा के प्रबंधन हेतु एक केंद्रीय संस्थान भी होता है, जैसे जिसको हम केंद्रीय बैंक या सेंट्रल बैंक कहते हैं। केंद्र सरकार के द्वारा स्थापित की जाती है एक प्रकार से ये संस्था, ठीक है, जो पत्र मुद्रा मान की एक प्रकार से उसका प्रबंधन करती है, मैनेजमेंट करती है। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, पांचवा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। आइए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न आप देखिएगा, प्रश्न है द्विधातु मान से आप क्या समझते हैं? द्विधातु माने दो धातु, मान माने वैल्यू, ठीक है। तो द्विधातु की वैल्यू मतलब कि एक सोना एक चांदी, दो धातु यही हो गई जिससे सिक्के चलते थे। तो द्विधातु मान एक ऐसी मौद्रिक व्यवस्था होती है जिसमें मानक मुद्रा के रूप में, मानक मुद्रा सोने चांदी की बनाई गई जो मुद्रा होती है उस पर मान दिया गया कि भाई ये एक रुपये का सिक्का है, चार रुपये का सिक्का है, दो रुपये का सिक्का, इस प्रकार से। जिसमें मानक मुद्रा के रूप में दो धातुओं मतलब उसमें सोने और चांदी का प्रचलन रहता है, जिसका स्वतंत्र रूप से टंकण होता है। दोनों मुद्राओं में असीमित विधि ग्राह्यता, लिखित और धात्विक मूल्य पाया जाता है और दोनों में विनिमय के सभी गुण विद्यमान होते हैं, सोने में भी और चांदी में भी। तो ये द्विधातु मान होता है सोने चांदी के जो सिक्के होते हैं, ठीक है। छठा क्वेश्चन आप देखिएगा, प्रश्न है मिश्रित आर्थिक प्रणाली से आप क्या समझते हैं? मिश्रित मानिए जैसे भारत की जो प्रणाली है कि प्राइवेटो बस चलते हैं, सरकारी बस चलते हैं, तो ये क्या है? मिश्रित आर्थिक प्रणाली का एक नमूना है भारत, ठीक है। तो मिश्रित आर्थिक प्रणाली एक ऐसी आर्थिक प्रणाली है जिसमें पूंजीवाद और समाजवाद यानी कि कैपिटलिज्म एंड सोशलिज्म, ये दोनों एक प्रकार से जो इन दोनों की जो करैक्टरिस्टिक्स होते हैं यानी विशेषताएँ जो होती हैं कैपिटलिज्म की और सोशलिज्म की यानी पूंजीवाद की और समाजवाद की जो विशेषताएँ होती हैं उस वो विशेषताएँ आपको इसमें संयुक्त रूप से आपको दिखेंगी, ठीक है। आर्थिक गतिविधियों का संचालन कीमत तंत्र के द्वारा किया जाता है, लेकिन आवश्यक वस्तु व जिन वस्तुओं की कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ने लगती है तब सरकार उस वस्तु का विनिमय करती है। सरकार समाज व निजी क्षेत्रों दोनों का समन्वय समन्वय पूर्वक एक प्रकार से आर्थिक विकास के लिए कार्य करती है। यहाँ की जो सरकार होती है मिश्रित अर्थव्यवस्था की, वो लोक कल्याणकारी भावना को सर्वोपरि रखती है। जब किसी वस्तु का एक प्रकार से जो वो होता है, क्या बोलते हैं, डिमांड या उसकी मुद्रा मतलब उसका जो वैल्यू है वो बढ़ जाती है, तो एक प्रकार सरकार फिर हस्तक्षेप करती है उस मामले में, ठीक है। महँगाई यहाँ पर कंट्रोल होगी सरकार के हाथों से, ठीक है। अमेरिका में महँगाई सरकार के हाथों से नहीं कंट्रोल होती है, क्योंकि वहाँ पर एक प्रकार से जो उत्पादन के साधन है पूंजीपतियों के हाथों में है, तो वो अपने हिसाब से पूंजीपति लोग करते हैं, ठीक है। लेकिन जब पूंजीपतियों के हाथ में होता है फिर भी एक प्रकार से कंपटीशन होता है, कई सारे पूंजीपति होते हैं, एक ही नहीं होते, कई सारे होते हैं। तो सरकारी मामलों में क्या होता है कि एक प्रकार से एक प्रभुत्व स्थापित हो जाता है सरकार का। तो सरकार जो अगर अच्छी आई तो फिर ठीक है, अगर भ्रष्टाचारी सरकार आ गई तो फिर मामला तो चौपट ही हो गया फिर आपका। तो खास करके मिश्रित आर्थिक प्रणाली जो होती है ये यही होती है जैसे भारत की अपनी है, ठीक है, कि सरकारी स्कूल भी हैं, स्कूल कॉलेज है और प्राइवेट स्कूल कॉलेज भी हैं, ठीक है। समझ में आ रही चीज़ें? तो कोई दिक्कत की बात अगर हो होगी तो तुरंत कमेंट करिएगा। समझ में आ रही चीज़ें? बिल्कुल। चलें आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, सातवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, वास्तविक मुद्रा किसे कहते हैं, जिसको आप रियल मुद्रा या रियल मनी बोल सकते हैं, तो वो क्या है? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे सभी लोग। वास्तविक मुद्रा किसे कहते हैं? तो वास्तविक मुद्रा वह मुद्रा है जिसका देश में खास करके वास्तविक रूप से चलन होता है। जो रुपया पैसा चलता है कागज़ का और सिक्कों का, वही होता है आजकल, जैसे कि एक रुपये का सिक्का, दस रुपये का, बीस रुपये का सिक्का या जो है पचास रुपये का सिक्का जो भी चलता है, या नोट जो चलती है पाँच सौ, हज़ार, एक हज़ार, एक हज़ार की नोट तो बंद ही हो गई, पाँच सौ और दो हज़ार की अब चलती हैं, ठीक है, सौ की, पचास की, बीस की और दस की, तो ये सब एक प्रकार से क्या है, ये सब वास्तविक मुद्रा है। इसमें सिक्के और कागजी नोट दोनों शामिल होते हैं। वास्तविक मुद्रा में कीन्स महोदय इस मुद्रा को मुख्य मुद्रा बोलते हैं, कीन्स महोदय। तो आपसे ऑब्जेक्टिव में प्रश्न पूछेगा कि जो है किस मुद्रा को कीन्स महोदय मुख्य मुद्रा कहते हैं, तो वास्तविक मुद्रा को, ठीक है। या आपसे पूछ सकता है वास्तविक मुद्रा को कीन्स महोदय ने क्या कहा या कीन्स ने क्या कहा, तो आप क्या बताओगे, उसको मुख्य मुद्रा कहा, ठीक है। यानी कि मनी प्रॉपर या प्रॉपर मनी बोला कीन्स महोदय ने। बड़े अच्छे अर्थ-, अर्थशास्त्री हैं कीन्स महोदय। जबकि बेनहम महोदय ये भी बड़े अच्छे अर्थशास्त्री हैं, इन्होंने कहा इसको मतलब कि इस प्रकार की मुद्रा को चलन की इकाई बोला, यूनिट ऑफ करेंसी कहा है। तो यूनिट ऑफ करेंसी वास्तविक मुद्रा को कहने वाले विद्वान कौन है, तो बेनहम है। ऑब्जेक्टिव में प्रश्न बनेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आठवां क्वेश्चन आप देखिएगा, प्रश्न बढ़िया है। प्रश्न है मुद्रा साधन है साध्य नहीं है, इस कथन की व्याख्या कीजिए। बढ़िया प्रश्न है। प्रश्न क्या आपसे पूछा गया है, मुद्रा साधन है साध्य नहीं है। साधन का मतलब क्या होता है, उपकरण। साध्य माने होता है लक्ष्य, ठीक है, यानी गंतव्य नहीं है मुद्रा, ठीक है। लक्ष्य माने होता है जैसे ये लक्ष्य है, लक्ष्य क्या है आपका, सरकारी नौकरी पाना मान लेते हैं। तो जो रास्ता है एक प्रकार से, किस रास्ते से आप सरकारी नौकरी पाते हैं, किस माध्यम से, तो रास्ता या माध्यम होता है साधन आपका। किन किन साधनों के द्वारा आपने सरकारी नौकरी हासिल करी है, हासिल क्या करना है, तो इसी को बोलते हैं साध्य। और किस माध्यम से हासिल किया जा रहा है उसको बोलते हैं साधन, ठीक है। समझ में आ गई चीज़ें। तो मुद्रा क्या है, साधन है, साध्य नहीं है। इस कथन की व्याख्या कीजिए। तो मुद्रा स्वयं कोई साध्य नहीं है, बिल्कुल सही बात है, वरन वह तो एक साधन है जिसके माध्यम से हम अपनी जो नीड्स होती हैं यानी आवश्यकताएँ होती हैं उनकी पूर्ति मनुष्य करता है। किसके माध्यम से, मुद्रा के माध्यम से। और वास्तव में समाज में मुद्रा की जो मांग की जाती है वह इसलिए है कि उसके बदले वस्तुएँ, मतलब उसके बदले हमको क्या मिलती है, वस्तुएँ मिलती हैं और सेवाएँ प्राप्त कर हम कर सकते हैं मुद्रा के माध्यम से। तो इसीलिए मुद्रा एक प्रकार से इसकी मांग बढ़ती जा रही है। और यह इस बात से और भी स्पष्ट हो जाता है कि किसी देश को निर्धन अथवा धनी इस बात से जाना जाता है कि वहाँ वस्तुओं अथवा सेवाओं का उत्पादन कितना है, कैसा है और उस देश में प्रचलित मुद्रा की मात्रा कैसी है। इससे नहीं एक प्रकार से कि मुद्रा कितनी, कितने पैसे वहाँ पर, कितने पैसों पर नहीं डिपेंड करता कि वह देश अमीर है गरीब है। ऐसा होता तो आरबीआई बहुत रुपए छाप लेता, ठीक है, और कहता हम बहुत ज़्यादा धनी हो गए हैं। तो वो एक प्रकार से जो खास करके जो वस्तुएँ होती हैं और जो सेवाएँ होती हैं, ठीक है, उस पर डिपेंड करता है कि कोई देश कितना अमीर है और कितना गरीब है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा।
यदि मुद्रा की मात्रा से ही कोई धनी हो सकता है तो संभवतः कोई भी देश गरीबी की श्रेणी में नहीं रह सकता, क्योंकि कोई भी सरकार चाहे जितनी मात्रा में मुद्रा चलन में डाल सकती है, तो ये देश के पास होता है। आप लोग सोच रहे थे कि भाई जब आरबीआई जो है पैसे छापता है तो काहे नहीं तमाम पैसे छाप देता ताकि सभी लोग अमीर हो जाएं। ऐसा नहीं कर सकता है। ऐसा करने से क्या होता है, मुद्रा की जो वैल्यू होगी, जो मुद्रा मान अभी हमने पढ़ा है, वो कम हो जाएगी। तो मुद्रा की जब वैल्यू कम हो जाती है तो एक प्रकार से फिर दिक्कत होती है आपको। अब देखिए जो है पाकिस्तान में मुद्रा की वैल्यू बहुत कम है, ठीक है। आप देखिए डॉलर जो है, क्यों डॉलर आप देखिए सस्ता, मतलब डॉलर क्या है, डॉलर की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, जबकि डॉलर लोगों के पास वहाँ पर ज़्यादा है नहीं, डॉलर बहुत कम है, इसीलिए एक प्रकार से उसकी डिमांड भी ज़्यादा। डॉलर एक देखिए, आप देखिए एक रुपये अगर आप बयासी रुपये के बराबर है, भारतीय रुपये की बात की जाए तो बयासी रुपया अगर आप देखिए इंडियन इंडिया का, तो एक डॉलर अमेरिका का। अब आप सोचो कि अगर जो है बयासी रुपये में आप क्या पाओगे, बयासी रुपये में मान लेते दो किलो चीनी आप यहाँ पर कितने रुपए में, बया अस्सी रुपये में पाओगे, और वहाँ पर एक डॉलर मतलब एक सिक्का ले जाओ, एक डॉलर ले जाओ अमेरिका में और दो किलो चीनी खरीद लो। तो एक प्रकार से ये क्या होगा, ये एक प्रकार से इसीलिए होता है कि भाई वहाँ पर उत्पादन की जो वस्तुएं हैं, जो सेवाएं हैं, वो ज़्यादा है, इसीलिए उनकी वैल्यू मुद्रा की ज़्यादा है। मुद्रा के ज़्यादा होने से कोई वो नहीं होता है, ठीक है। आगे बढ़ते और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। नौवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, मुद्रा मूल्य का अर्थ क्या होता है। मुद्रा मूल्य या मुद्रा मान या वैसे मुद्रा की वैल्यू यानी कि मनी वैल्यू जिसको आप बोलते हैं। तो मुद्रा की एक निश्चित मात्रा से हम वस्तुओं अथवा सेवाओं की जितनी मात्रा प्राप्त करते हैं उसे ही मुद्रा की क्रय शक्ति कहा जाता है। यदि मुद्रा की एक निश्चित मात्रा व्यय करने के बाद हम पहले की तुलना में वस्तुओं अथवा सेवाओं की कम मात्रा प्राप्त कर रहे हैं तो इसका तात्पर्य यह है कि मुद्रा के मूल्य में कमी आ गई है। कीन्स महोदय इसको और अच्छे तरीके से बताते हुए कहते हैं कि चूँकि एक दो मतलब कि एक एक दो परिस्थिति में मुद्रा की क्रय शक्ति वस्तुओं सेवाओं की उस मात्रा पर निर्भर है जिसे एक मुद्रा इकाई खरीदती है, और इसी इसलिए मुद्रा की क्रय शक्ति को एक मिश्रित वस्तु की कीमत के द्वारा नापा जाता है, जिसे व्यय के मदों के रूप में विभिन्न वस्तुओं और सेवाओं को उनके महत्व के अनुसार संयुक्त करने मतलब उसको संयुक्त करके बनाया गया होता है। तो एक प्रकार से कोई मानक रखा जाता है मुद्रा को छापने का कि भाई अगर हमारे पास इतनी वस्तुएं होंगी, इतनी धातुएं या कोई भी धातु, मान लेते तो सोना का मानकीकरण करके लोग छापते हैं, और खासकर इंडिया में सोना को मानक बना करके छापा जाता है मुद्रा, ठीक है। तो ज़्यादा नहीं छाप सकते मुद्रा। मुद्रा एक प्रकार से जितना एक प्रकार से आपके पास सोना है उसी के अनुपात में आप मुद्रा छापेंगे। तो आपकी वस्तुएं कितनी है, आपके पास सेवाएं कितनी हैं, ये सब डिपेंड करता है आपकी मुद्रा किस मात्रा में छपेगी और किस अनुपात में छपेगी, ठीक है।
और कितना गरीब होगा देश, कितना अमीर होगा, तो ये मुद्रा मूल्य होता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, दसवां नंबर प्रश्न देखिएगा, केंद्रीय बैंक यानी सेंट्रल बैंकों को परिभाषित कीजिए। केंद्रीय बैंक किसे कहते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है केंद्रीय बैंक के बारे में। केंद्रीय बैंक क्या होता है? देखिए बैंक एक प्रकार से कई प्रकार के होते हैं, उनमें से आपसे पूछा रहा है केंद्रीय बैंक क्या है। फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे केंद्रीय बैंक किसे कहते हैं। बताइए भाई, केंद्रीय बैंक क्या होता है? तो प्रत्येक देश की मौद्रिक प्रणाली के नियंत्रण एवं विनिमय विनियमन, ठीक है, विनियमन एक प्रकार से वही एक्सचेंज वगैरह होता है, कंट्रोल यानी नियंत्रण माने कंट्रोल। तो मौद्रिक प्रणाली को एक प्रकार से एक्सचेंज करने का या उसको नियंत्रित करने का या फिर उसको उसको सुचारू रूप से आगे बढ़ाने का, संचालित करने का लिए के लिए एक शीर्ष बैंक होता है। इसी शीर्ष बैंक को हम केंद्रीय बैंक बोलते हैं, सेंट्रल बैंक बोलते हैं। यह बैंक करता क्या है? यह बैंक एक प्रकार से सामान्य तरीके से क्या करता है? व्यावसायिक लेन देन करता है, ठीक है, क्या करता है? व्यावसायिक लेन देन करता है और ख़ास करके इसीलिए जनता के साथ इसका सीधा संबंध नहीं होता है, चूँकि व्यावसायिक लेन देन होता है इससे तो जनता से इसका मतलब कोई नहीं होता। सेंट्रल बैंक जो होता है इसका जनता से कोई मतलब नहीं होता, सीधा संबंध नहीं होता है, लेकिन संबंध होता है। लेकिन मौद्रिक गतिविधियाँ चूँकि इसी के नियंत्रण में होती हैं, इसलिए यह अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है जो सेंट्रल बैंक होता है। जैसे कि सेंट्रल बैंक कौन है? आरबीआई जो है वो सेंट्रल बैंक है, Reserve Bank of India is a central bank. De Kock महोदय कहते हैं, ये वो मारने वाले डीकॉक नहीं है जो बल्ला से खेलते हैं, गेंद मारते हैं, मतलब क्रिकेट वाले नहीं है ये डीकॉक, ठीक है। क्विंटन डिकॉक लखनऊ के ओपनर थे, लेकिन अभी एक बार खेला भी नहीं उस उन्होंने, ठीक है। तो डीकॉक वो नहीं, दूसरे डीकॉक हैं। तो ये डीकॉक महोदय कहते हैं कि केंद्रीय बैंक वह संस्था है जो देश की मौद्रिक और बैंकिंग संरचना में सर्वोच्च स्थान रखती है और देश के श्रेष्ठ आर्थिक हित में सात का मतलब कि उसके साथ कार्य संपादित करती है। तो एक प्रकार से ये क्या है, यही होती केंद्रीय बैंक या सेंट्रल बैंक जिसको आप बोलते हैं। ओके, ग्यारहवा क्वेश्चन आप देखिएगा, प्रश्न अच्छा है। प्रश्न है साख निर्माण का क्या अर्थ होता है? साख निर्माण, साख निर्माण किसे बोलते हैं? साख सृजन वाणिज्यिक बैंकों का एक प्रमुख कार्य होता है, साख का नियंत्रण करना या साख का निर्माण करना। साख माने रुपया पैसा, इसीलिए बैंकों को साख विनिर्माण का कारखाना तक कह दिया गया। तो आपसे ऑब्जेक्टिव में प्रश्न पूछता है कि साख निर्माण का कारखाना किसे कहा जाता है, तो इसको किसको बोलते हैं? केंद्रीय बैंकों को बोलते हैं या वाणिज्यिक बैंकों को। और साख सृजन से तात्पर्य वाणिज्यिक बैंक प्रणाली के अंतर्गत जनता अथवा कंपनियों या फर्मों से प्राप्त निक्षेपों को एक निश्चित प्रक्रिया के तहत साख कार्यों अर्थात ऋण बांटने के लिए प्रयुक्त किए जाने से होता है। ठीक है, साख का नियंत्रण का मतलब होता है कि किस प्रकार से वो बैंक जो होता है मार्केट में तरलता स्थापित करता है, साख नियंत्रण करता है। जैसे कि मान लेते हैं अगर मार्केट में पैसा कम है तो कम ब्याज पर क्या करती है आरबीआई, पैसा बैंकों को, जो छोटे बैंक होते हैं उनको उधार देती है। जब कम ब्याज पर उनको उधार मिलेगा तो सारे बैंक जो है आरबीआई से पैसा उधार ले लेते हैं। तो फिर से वो बैंक जो होते हैं एक प्रकार जब पैसा कम ब्याज में उधार लेते हैं तो एक प्रकार से वो कम ब्याज में उधार फिर देते हैं ग्राहकों को, अपने छोटे जो आदमी होते हैं यानी कि जो मनुष्य होते हैं, ठीक है, उनको क्या करते हैं, जो व्यक्ति होते हैं उस देश में, उनको एक प्रकार से फिर क्या होता है, उनको वो कर्जा लेते तो उनको भी कुछ सस्ता मिलता है। तो एक प्रकार से फिर मार्केट में तरलता आती है, मार्केट में रुपया पैसा आ जाता है। तो रुपया पैसा देने के लिए आरबीआई जो होती है वो अपना दर जो होता है, जो रेट होता है, जिस दर पर वो देती है उससे कम कर देती है। तो लोग बैंक ज़्यादा उधार लेते हैं और बैंकों में भी एक प्रकार से फिर ऑफर चलने लगते हैं। फिर बहुत सारे पूंजीपति और बहुत सारे लोग जो है क्या लेते हैं, कर्जा लेते हैं। और कर्जा जब लेते हैं तो उनके पास पैसे होता है, तो जब अगर उनके पास पैसे होगा तो और एक प्रकार से काम धंधा आगे बढ़ेगा। और जब पैसे होंगे तभी एक प्रकार से आपका दिमाग भी फलता है। और पैसे होने के बाद आप देखिए लगातार जो है आपकी रिक्वायरमेंट, जो नीड्स होती है, आवश्यकताएं होती हैं, बढ़ने लगती हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो होगा साख निर्माण। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बारहवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भारतीय रिजर्व बैंक के विकासात्मक कार्य क्या हैं बताएं। तो सबसे पहली बात है बैंकिंग सुविधाओं का विस्तार करना रिजर्व बैंक का विकासात्मक कार्य पहला। दूसरा कार्य है कृषि साख के संबंध में कार्य करना, मतलब कृषि से रिलेटेड। तीसरी बात है औद्योगिक साख संबंधी कार्य, यानी उद्योगों से रिलेटेड जो साख निर्माण करना। चौथी बात है लघु उद्योगों की आर्थिक सहायता संबंधी कार्य करना। और पांचवी चीज़ कीमत स्तर को स्थिर बनाए रखना, जो कीमत का स्तर है उसको स्थिर बनाए रखना। ये सब भारतीय रिजर्व बैंक के विकासात्मक कार्यों में आप शामिल कर सकते हैं। तो इन पांचों कार्यों को आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, तेरहवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रश्न है स्वर्णमान किसे कहते हैं? तो स्वर्णमान की अगर बात की जाए तो जब कोई देश स्वर्ण की मुद्रा जारी करता है, यानी सोने की मुद्रा जारी करता है, और वह सोने में पूर्ण परिवर्तनीय प्रतिनिधि मुद्रा जारी करता है या अपनी मुद्रा को स्वर्णमान वाले देश की मुद्रा से संबंध करता है, तो ऐसी प्रणाली को स्वर्णमान कहा जाता है। स्वर्णमान की ढीली ढाली प्रणाली वह है जिसमें चलन में पत्र मुद्रा का मूल्य स्वर्ण में व्यक्त किया जाता है। विश्व में निम्न प्रकार के स्वर्ण मान जो है वो अपनाए गए हैं, खास करके आप देखिएगा, ठीक है। तो स्वर्णमान की ढीली ढाली प्रणाली वह है जिसमें चलन में पत्र मुद्रा का मूल्य स्वर्ण मुद्रा में व्यक्त किया जाता है। और विश्व में कई प्रकार के देश हैं जो कि स्वर्ण मान अपनाए गए हैं, जैसे स्वर्ण करेंसी मान हो गया, स्वर्ण धातु मान हो गया, स्वर्ण विनिमय मान हो गया, स्वर्ण प्रचारित कोष मान हो गया, स्वर्ण समता मान हो गया। ये इस प्रकार से अलग अलग देशों में ये चीज़ें अपनाई जाती हैं।
अगला प्रश्न आप देखिए, चौदहवां नंबर प्रश्न आप देखेंगे, इंपॉर्टेंट है। तो एक प्रकार स्वर्णमान के बराबर ही पैसे छापे जाते हैं अधिकतर देशों में, ठीक है। अगला प्रश्न, टकसाली समता सिद्धांत क्या है? टकसाली समता सिद्धांत की अगर बात की जाए, समझें इसको, जब दो देशों में समता धात्विक मान पर आधारित मुद्रा व्यवस्था विद्यमान होती है तो दोनों के बीच जिस आधार पर विनिमय दर का निर्धारण होता है उसे टंकण मूल्य समता सिद्धांत कहा जाता है। टंकण मूल्य समता का अर्थ यह है कि दोनों देशों की मुद्रा में स्थित धात्विक भार का अनुपात ही दोनों के बीच विनिमय दर के रूप में लिया जाता है, ठीक है। यानी जो भी अनुपात आएगा उसी अनुपात में एक प्रकार से फिर किया जाता है। जैसे कि मान लेते हैं कि कोई देश है ए और कोई देश है बी, ठीक है। तो टकसाली समता सिद्धांत का कहना ये है कि मान लेते हैं कोई देश है ए, कोई देश है बी, और इन दोनों के एक प्रकार दोनों देशों की मुद्रा में जो धात्विक भार है उसको मान लेते हैं सोना जो है ए के पास पचास किलो है और बी के पास सोना जो है कितना है, पच्चीस किलो है, ठीक है। अब इन दोनों का अगर हम अनुपात निकालेंगे तो पूरे धात्विक भार का अनुपात ही दोनों के बीच का विनिमय दर कहलाता है। तो विनिमय दर क्या होगी, तो अनुपात निकाल लो, अनुपात को तब तक कर दे जब तक पूरा कर नहीं होता। तो पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस दूना पचास, तो दो के पहले में आया, ए के पहले में आया दो और बी के पहले में आया एक, यानी कि अगर जो है बी एक रुपया है तो मतलब बी का एक रुपया ए के दो रुपये के बराबर होगा। इस प्रकार से धातु मान के हिसाब से अगर देखेंगे तो, तो ये हो गया एक प्रकार से टकला टकसाली समता सिद्धांत के बारे में कुछ उदाहरण और कुछ बातें। अगला प्रश्न आप देखिएगा, पंद्रहवां प्रश्न है, मुद्रा के चलन वेग से क्या आशय है या आप क्या समझते हैं? तो मुद्रा के चलन वेग की अगर बात मैं करूं तो मुद्रा के चलन वेग से क्या आशय है भाई? मुद्रा का चलन वेग एक निश्चित अवधि में, एक निश्चित समय में मुद्रा की एक इकाई जो होती है, एक यूनिट, जितनी बार भुगतान के काम में लाई जाती है वह मुद्रा की उस इकाई की चलन गति कहलाती है। उदाहरण के लिए दस रुपये का एक नोट दिन में पाँच बार विनिमय के माध्यम से, विनिमय के माध्यम के रूप में एक के बाद दूसरे हाथों में जाता है तो उसका दैनिक प्रचलन वेग जो होता है वो पाँच होता है। क्योंकि उसका पाँच बार विनिमय हुआ है, पाँच बार अलग-अलग हाथों में रुपया गया है, तो उसका जो दैनिक प्रचलन वेग क्या है वो पाँच है। और ख़ास करके इस अवधि में प्रभावपूर्ण पूर्ति दस गुणे पाँच, दस रुपये का नोट है और पाँच बार दिया गया तो दस पचे पचास, पचास रुपये एक प्रकार से इसकी क्या होगी, इसका एक प्रकार से क्या होगा, प्रभावपूर्ण पूर्ति, ठीक है। समाज में मुद्रा का चलन वेग निरंतर बदलता रहता है क्योंकि यह अनेक घटकों के द्वारा प्रभावित होती रहती है मुद्रा का जो चलन वेग है, तो इसीलिए ये अलग-अलग समाजों में परिवर्तित आप देख दिखेगा आपको। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये प्रश्न जरूर एग्जाम में आता है। रेपो दर, जिसको आप बोलते हैं रेपो रेट, और एक होता है रिवर्स रेपो रेट। तो रेपो रेट का मतलब क्या होता है, कॉल मनी बाजार में वाणिज्यिक बैंक अपनी तरलता संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक से अल्पकालीन उधार लेते हैं, मतलब कम समय के लिए, और इस प्रकार के उधारी पर भारतीय रिजर्व बैंक जो ब्याज दर देता है उसे रेपो दर कहते हैं। मान लेते हैं S B I, S B I यानी कि central bank of India, S B I जो है एक बैंक है जो कि जनता का बैंक है। आप आर बी आई में खाता खुलवा सकते हो एस बी आई में, लेकिन आप आर बी आई में खाता नहीं खुला सकते हो। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया पैसे रुपए छापता है और इसकी समानता को रखता है। तो आर बी आई क्या है? आर बी आई केंद्रीय बैंक है। तो केंद्रीय बैंक क्या करता है, जो एस बी आई है एक प्रकार से जनता का बैंक है ये, इसमें आम नागरिक का खाता होता है एस बी आई में। तो एस बी आई क्या करता है, एस बी आई के मान, एस बी आई के पास मान लेते पैसे ख़त्म हो गए, एस बी आई बैंक में पैसे नहीं है और एक किसी कारण से वो घाटा में चल रहा है एस बी आई, तो क्या करेगा वो आर बी आई से कहेगा कि भैया कुछ रुपए हमको उधार दे दो। चूँकि आर बी आई जो होता है वो बैंकों का बैंक कहा जाता है और इसीलिए आर बी आई जो होता है वही सबको रुपया पैसा सब देता है, वही तरलता को मजबूत करता है, उसको मैनेज करता है। तो एस बी आई बोलेगा कि साहब हमारे पास पैसे नहीं आर बी आई से, तो आर बी आई कहेगा ठीक है हम तुमको उधार दे देंगे। तो आर बी एस बी I कहेगा ठीक है सर जी हमको उधार दे दीजिए। तो आर बी आई बोलेगा ऐसे उधार नहीं देंगे, उधार हम देंगे आपको दो रुपये परसेंट ब्याज पर या चार रुपये ब्याज पर। तो मान लेते चार परसेंट ब्याज पर आर बी आई ने एस बी आई को पैसा दिया, तो वही चार परसेंट जो होता है वही जो है रेपो दर बोला जाता है, रेपो रेट बोलते हैं इसको। यानी आर बी आई के द्वारा जिस दर पर यानी जिस रेट पर एस बी आई को या अन्य जो बैंक होते हैं उन बैंकों को जब उधार दिया जाता है जिस रेट पर, उसी रेट को रेपो रेट बोलते हैं या रेपो दर बोलते हैं। इसके ठीक उल्टा होता है जब मान लेते हैं आरबीआई के पास पैसा ख़त्म हो जाए और एसबीआई से वो डिमांड करे कि मेरे पास कुछ पैसे भेज दें या मैं घाटे में चल रहा हूँ, कुछ हमारी मदद करें, तो एक प्रकार से रिवर्स रेपो रेट चलता है। यानी कि फिर से एक प्रकार से एसबीआई जो है जो जिस दर पर आरबीआई को उधार देगा वो रेट होता है रिवर्स रेपो रेट। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों कथन है, आप ध्यान रखिएगा। सत्रहवां क्वेश्चन आप देखिएगा, प्रश्न बढ़िया है। प्रश्न क्या है? राष्ट्रीय आय को परिभाषित कीजिए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपकी परीक्षा में आने वाला एकदम से हंड्रेड परसेंट। राष्ट्रीय आय किसे कहते हैं? तो किसी देश के उत्पत्ति के साधनों के द्वारा किसी एक निश्चित समय अवधि में अंतिम रूप से उत्पादित वस्तुओं एवं सेवाओं के मूल्य के योग को ही हम राष्ट्रीय आय कहते हैं। और भारत में एक अप्रैल से लेकर के अगले कैलेंडर वर्ष के इकतीस मार्च तक की जो अवधि को हम क्या बोलते हैं, वित्तीय वर्ष के नाम से जानते हैं। और इसी अवधि के लिए राष्ट्रीय आय का आकलन किया जाता है। राष्ट्रीय आय मतलब एक साल के भीतर कितना कमाई हुई रुपया पैसे की, ठीक है, सबसे पहली बात रुपये पैसे कितनी कमाई हुई, कितने उत्पादन के साधनों को लगाया गया, ठीक है, और क्या क्या चीज़ें हमने प्राप्त करी, वो होता है आपका नेशनल इनकम, ठीक है, राष्ट्रीय आय।
अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, अठारहवां नंबर प्रश्न है, करापात या कराघात, इन दोनों में क्या अंतर होता है? करापात यानी करभार और कराघात, इन दोनों में क्या अंतर होता है? तो करापात या कराघात की अगर बात की जाए तो कराघात कर के प्रारंभिक भार को प्रकट करता है, जबकि करापात अंतिम भार को प्रकट करता है। करापात जो होता है, मान लेते हैं सौ रुपया उधार किसी व्यक्ति ने ए नाम के व्यक्ति से लिया, ठीक है, बी नाम के व्यक्ति ने ए नाम के व्यक्ति से सौ रुपया उधार लिया। अब एक प्रकार से सौ रुपया उधार लिया तो ये क्या होगा? ये होगा कराघात, यानी प्रारंभिक भार जो रुपया का है सौ रुपया, ये कराघात है। और करापात क्या होता है आपका? करापात यानी कर का भार। जब कर का भार इसमें मान लेते दस परसेंट पर इसने दिया था, तो दस गुणे आप कर दीजिए एक प्रकार से, यानी कि दस रुपये और बढ़ा दीजिए तो एक सौ दस रुपये आपका हो जाएगा। क्या? एक सौ दस रुपये हो जाएगा आपका करापात, यानी कर को भी इंक्लूड कर लेंगे तो अंतिम भार होगा, इसी को बोलते हैं करापात। तो दोनों में पहला अंतर। दूसरा अंतर है कराघात के बाद विवर्तन की संभावना रहती है, किंतु करापात के बाद ऐसी कोई व्यवस्था नहीं थी, चूँकि अंतिम भार होता है वो। तीसरा तीसरी, तीसरा अंतर ये है दोनों में कि कराघात का अनुभव तो कर देते ही हो, हो जाता है, यानी कि करापात, कराघात का अनुभव तो तुरंत हो जाता है, कर देते ही तुरंत आप पता चल जाएगा कि भाई कराघात कितना है, किंतु करापात का अनुभव तब होता है जबकि अंत, कर अंतिम रूप से चुक, मतलब अंतिम रूप से चुक जाए, तब उसको बोलते हैं करापात। नेक्स्ट को अगला जो है आपका अंतर ये है, कराघात संबंधी व्यक्ति का नाम सरकार की करदाताओं की सूची में होता है, किंतु करापात संबंधी व्यक्ति का नाम जो है सूची में होना अनिवार्य नहीं है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो ये कई अंतर है करापात और कराघात में। आगे बढ़ते हैं, उन्नीसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, प्रगतिशील कर से आप क्या समझते हैं या फिर क्या आशय है? तो जब कर की दर आय की वृद्धि के अनुसार बढ़ती जाती है और आय की कमी के अनुसार घटती जाती है, और इस प्रकार जब अधिक आय अधिक कर की दर के सिद्धांत को अपनाया जाता है तो उन करों को प्रगतिशील कर कहते हैं। अतः इसकी परिभाषा इस प्रकार से प्रस्तुत हम कर सकते हैं, कर देने वाले की आर्थिक स्थिति अथवा धन वृद्धि होने के साथ जब कर की दर में भी वृद्धि होगी है, होती है या होगी या होती है तो उसे प्रगतिशील कर बोलते हैं। किसमें यह वृद्धि होती है? खास करके धन वृद्धि होने के साथ साथ जब कर की दर में भी वृद्धि होती है, यानी कि जो कर का जो रेट है उसमें भी वृद्धि होती है, तो खास करके फिर वो प्रगतिशील कह सकते हो उसको। बीसवां क्वेश्चन आप देखिएगा, प्रश्न है प्रत्यक्ष कर किसे कहते हैं? तो प्रत्यक्ष कर वह कर है जिसका अंतिम भार उसी व्यक्ति पर पड़ता है जो राज्य को कर देता है, उसको बोलते हैं प्रत्यक्ष कर। जिस व्यक्ति से कर वसूला जाता है उसी पर कर चुकाने का अंतिम भार होता है और वह किसी अन्य पर इस भार को नहीं टाल सकता है, ये प्रत्यक्ष कर होता है डायरेक्ट।
अगला प्रश्न है इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, करापात को परिभाषित कीजिए। करापात क्या है? तो फिंडले सिराज कहते हैं कि करापात जो होता है वो कर विवर्तन का अंतिम परिणाम होता है और यह कर का प्रत्यक्ष मौद्रिक भार होता है। ठीक है, ये बताया करापात की परिभाषा को देते हुए फिंडले सिराज ने। प्रोफेसर जो है मसग्रेव कहते हैं इस संबंध में क्या बोलते हैं भाई, आइए उनको सुनने का प्रयास करते हैं, जानने का प्रयास। तो प्रोफेसर मसग्रेव कहते हैं कि कर भार जो होता है, शब्द जिसका सामान्य प्रयोग होता है कर भार शब्द का, कर के अंतिम या प्रत्यक्ष मौद्रिक भार के स्थान से संबंधित होता है, उससे रिलेटेड होता है। वहीं अगले विद्वान आते हैं वान मेरिंग। वान मेरिंग महोदय कहते हैं कि कर भार वह बिंदु होता है जहाँ पर कर का अंतिम भार पड़ता है, वो होता है कर भार। और अगले विद्वान है आपके मेहता और अग्रवाल, ये कहते हैं कि कर का भार एक कर का प्रत्यक्ष मौद्रिक भार होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से विद्वानों ने अलग-अलग तरीके से कर के जो भार है यानी जिसको आप करापात बोलते हैं उसके बारे में परिभाषा दी, उसके बारे में बताया। आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं और भी चीज़ों को जानते हैं। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न और भी अच्छा है, बाईस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, कर विवर्तन व कर अपवंचन में क्या अंतर होता है? तो कर अपवंचन और कर विवर्तन में बहुत अंतर होता है। कर विवर्तन में तो करदाता केवल कर को अन्य व्यक्तियों पर टाल देता है कि भाई कर मैं नहीं वो देगा, तो कर देने से मुंह नहीं चुराता या बचता है। परंतु जब कोई व्यक्ति जिसे कर देना चाहिए कर नहीं देता तो यह कर अपवंचन यानी कि टैक्स इवेशन बोला जाता है। कर विवर्तन में तो कर का भार किसी न किसी को उठाना ही पड़ता है, परंतु कर अपवंचन में भार वहन का प्रश्न ही नहीं उठता है। कर विवर्तन से सरकारी कोष को कोई हानि नहीं होती है, क्योंकि कोई ना कोई तो कर देता ही है, परंतु कर अपवंचन की स्थिति में सरकारी कोष में हानि होती है। तो कर विवर्तन और कर अपवंचन में ये दो अंतर हो गए, मतलब कई अंतर हो गए। अगला प्रश्न आप देखिएगा, तेईस नंबर प्रश्न है, राजस्व यानी लोक वित्त जिसको आप बोलते हैं, लोक वित्त को राजस्व बोलते हैं, पब्लिक फाइनेंस बोलते हैं इसी को। ठीक है, तो राजस्व या लोक वित्त की बात किया तो इससे आप क्या समझते हैं? तो राजस्व या लोक वित्त ज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत सार्वजनिक संस्थाओं एवं सरकार की आय एवं व्यय संबंधी क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, जो उन्हें समाज के प्रति अपने उत्तरदायित्व को निभाने के लिए प्रेरित करती है या करनी पड़ती है, निभाने के लिए करनी पड़ती है। सार्वजनिक संस्थाओं एवं सरकार का आशय केंद्रीय सरकार, राज्य सरकारों एवं स्थानीय सरकारों से है। तो ये राजस्व यानी कि लोक वित्त है।
अगला प्रश्न आप देखिएगा, 24 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रश्न है सार्वजनिक ऋण, जिसको आप बोलते हैं लोक ऋण। लोक ऋण बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपकी परीक्षा में यहाँ से प्रश्न जरूर आएगा। लोक ऋण का मतलब क्या होता है? तो किसी देश की सरकार के द्वारा देश के आंतरिक स्रोतों जैसे कि व्यक्तियों, बैंकिंग और गैर बैंकिंग संस्थाओं जैसे और या केंद्रीय बैंक, इन सभी के द्वारा आंतरिक स्रोतों के आंतरिक स्रोतों तथा विदेशों से प्राप्त ऋण सार्वजनिक ऋण कहलाता है। खास करके जो विदेशों से प्राप्त ऋण होता है और अ, स-, अ, किसी देश की सरकार के द्वारा देश के आंतरिक स्रोतों तथा विदेशों से प्राप्त ऋण जो होता है खास करके इसी को सार्वजनिक ऋण कहते हैं। सार्वजनिक ऋण सरकारी वित्त व्यवस्था का महत्वपूर्ण अंग है। सार्वजनिक ऋणों को सरकार की अल्पकालीन आय कहा जा सकता है क्योंकि यह ऋण सरकार का दायित्व होता है। ठीक है, तो एक प्रकार से ये होता है सार्वजनिक ऋण। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। आगे बढ़कर भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। विदेशों से कर्जा लेते हैं, बैंकों से कर्जा भी ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, 25 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। कर दान क्षमता से आप क्या समझते हैं? तो समाज की कर देने की जो सीमा होती है उसका उल्लंघन करना समाज तथा देश दोनों के हित में नहीं होता है, और समाज की कर देने की इस सीमा को ही करदान क्षमता कहते हैं। ठीक है, और करदान क्षमता के अंतर्गत यह निर्धारित किया जाता है कि एक विशिष्ट समय में समाज के द्वारा करदान की कौन सी सीमा है जिससे उनकी कार्य क्षमता पर विपरीत असर ना पड़े। तो करदान क्षमता ये होती है। अगला क्वेश्चन आप देखिए, 26 नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है। कर से आप क्या समझते हैं या कर से क्या आशय है? तो कर जो होता है व्यक्ति द्वारा बिना किसी प्रत्यक्ष लाभ की आशा के सरकार को दिया जाने वाला अनिवार्य भुगतान होता है कर। और कर का भुगतानकर्ता कर देने के बदले सरकार से किसी विशेष सुविधा की मांग नहीं कर सकता कि भाई मैं कर दे रहा हूँ, हमको विशेष सुविधा चाहिए। अक्षय कुमार अगर कहें कि मैं कर दे रहा हूँ सबसे ज़्यादा, क्योंकि भारत में सबसे ज़्यादा कर अक्षय कुमार ही देते हैं, तो एक प्रकार से अगर वो कहें कि मैं सबसे ज़्यादा कर देता तो हम हमारे साथ आप स्पेशल ट्रीट करो, तो ऐसा नहीं होगा। सभी को समान दृष्टि से देखा जाएगा, समभाव। ओके, अगला प्रश्न आप देखिएगा। अच्छा, कर के बारे में और परिभाषित भी किया है कर को। ठीक है, फिंडले सिराज, इन लोगों ने कर के बारे में बताया है। क्या बताया? फिंडले सिराज कहते हैं कि कर जो होता है लोक सत्ताओं द्वारा वसूल किया जाने वाला वह अनिवार्य अंशदान होता है जो सार्वजनिक हित के सामान्य व्यय को पूरा करने के लिए किया जाता है तथा जिसका किसी विशेष लाभ से कोई संबंध नहीं होता, उसको बोलते हैं कर।
टेलर महोदय कहते हैं कि वे अनिवार्य भुगतान जो करदाता द्वारा बिना किसी प्रत्यक्ष लाभ की आशा किए सरकार को किए जाते हैं उसी को बोलते हैं कर। प्रोफेसर व्यूलर महोदय कहते हैं कि कर एक अनिवार्य अंशदान है, यद्यपि इस इच्छा मतलब यद्यपि इसका इच्छापूर्वक भुगतान भी किया जा सकता है कर का, परंतु यह कानूनी अपराधों का दंड नहीं है। तो एक प्रकार से ये कई प्रकार के परिभाषाएं हैं कर को लेकर के जो मैंने आपको बताई। आगे बढ़ते हैं सत्ताईस नंबर क्वेश्चन आप देखिएगा, राजकोषीय नीति से क्या आशय है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो राजकोषीय नीति के अंतर्गत हम करारोपण, सार्वजनिक व्यय तथा सार्वजनिक ऋण की उन क्रियाओं का विवेचन करते हैं जिनके द्वारा सरकार पूर्व निर्धारित उद्देश्यों की प्राप्ति करती है। राजकोषीय नीति की परिभाषा कुछ विद्वानों ने दी है, आइए चर्चा करते हैं। राजकोषीय नीति को परिभाषित करते हुए आर्थर स्मी स्मिथीज वो कहते हैं कि राजकोषीय नीति वह है जिसमें सरकार अपने व्यय तथा आगम के कार्यक्रम को राष्ट्रीय आय, उत्पादन तथा रोजगार पर इच्छित प्रभाव डालने तथा अवांछित प्रभावों को रोकने के लिए बाध्य करती है या रोकने के लिए कहती है या करती है। जॉनसन महोदय कहते हैं कि आश्चर्य मतलब अर्थव्यवस्थाओं की क्रियाओं के स्तर एवं स्वरूप में परिवर्तन लाने के उद्देश्य से शासकीय व्यय एवं कराधान में जो परिवर्तन लाए जाते हैं उन्हें राजकोषीय नीति में शामिल किया जाता है। ओके, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखिएगा। प्रश्न है आपका, आंतरिक ऋण व बाह्य ऋण में क्या अंतर होता है? बड़े ध्यान समझने का प्रयास करेंगे, आंतरिक ऋण और बाह्य ऋण। तो राज्य देश के भीतर से जो ऋण लेता है उसे आंतरिक ऋण कहते हैं, और कोई राज्य अगर विदेशियों से ऋण लेता है, उधार लेता है, तो होता है विदेशी ऋण, ठीक है, ये बा या बाह्य ऋण, ठीक है। साधारणतः कोई देश राज्य के भीतर से ऋण प्राप्त करने का प्रयास करता है, किंतु जब वह अपने प्रयत्नों में सफल नहीं होता है तो विदेशी सरकार एवं पूंजीपतियों से भी उधार लेता है। और आंतरिक ऋण उधार लेने वाले देश की मुद्रा में ही अपनी सीमा के अंतर्गत से प्राप्त हो जाते हैं, किंतु बाह्य ऋण विदेशी मुद्रा में बाहर रहने वाले व्यक्तियों और विदेशी सरकारों से प्राप्त है। आंतरिक ऋण इच्छित और अनिच्छित दोनों ही प्रकार के हो सकते हैं, किंतु बाह्य ऋण केवल इच्छित ही होते हैं। ओके, आगे बढ़ा जाए, चलिए।
उनतीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। एक बार फटाफट सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए। जितने भी लोग कमेंट सेक्शन में देख रहे हैं वीडियो, सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि इसी प्रकार से टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप आसानी से अपनी तैयारी करते रहें। अगला प्रश्न, सार्वजनिक व निजी वस्तु से आप क्या समझते हैं? सार्वजनिक वस्तु मतलब सरकारी वस्तु, निजी माने होता है प्राइवेट वस्तु। तो सार्वजनिक वस्तु की बात की है तो ऐसी वस्तुएँ जो सभी व्यक्तियों के बिना किसी भेदभाव तथा पक्षपात के निःशुल्क या बहुत ही कम लागत पर उपलब्ध होती रही हैं, वो सार्वजनिक वस्तुएँ कहलाती हैं। जैसे कि निम्न वस्तुओं को सार्वजनिक वस्तुएँ हम कह सकते हैं, जैसे कि रेडियो यानी आकाशवाणी, दूरदर्शन, सड़कें, पुल, ये सब कौन सी वस्तुएँ हैं? ये सब आपकी सार्वजनिक वस्तुएँ हैं, सभी यूज कर सकते हैं। निजी वस्तुओं की अगर बात की जाए तो ऐसी वस्तुएँ जिन्हें निजी वस्तुएँ कहलाती हैं जो विभाज्य होती हैं, अर्थात जिनके उपभोग से समाज के कुछ व्यक्तियों को वंचित किया जा सकता है, ठीक है। और जो वस्तुएँ निजी वस्तुएँ हैं, प्राइवेट वस्तुएँ हैं, उनमें है टैक्सी और इसके अलावा एयरलाइंस के विमान और रेफ्रिजरेटर और रेडीमेड शर्ट, ये सब क्या है? ये सब निजी वस्तुएँ हैं। ओके, आप शर्ट कैसे पहनते हैं आपका निजी मसला है। एयरलाइंस में में विमान, खास करके एयरलाइंस के जो विमान हैं वो भी निजी वस्तु है। टैक्सी, रेफ्रिजरेटर, ये सब एक प्रकार से क्या है, सरकारी चीज़ें नहीं है, सार्वजनिक वस्तुएँ नहीं है कि सभी यूज करेगा, ये सब निजी वस्तुएँ हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, तीसरा नंबर प्रश्न आप देखिएगा, आर्थिक विकास का क्या अर्थ है? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। आर्थिक विकास, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, तो आर्थिक विकास से आशय उस निरंतर चलने वाली दीर्घकालीन प्रक्रिया, यानी कि लंबे समय तक चलने वाली प्रक्रिया को दीर्घकालीन प्रक्रिया बोलते हैं। तो आर्थिक विकास से मतलब क्या होता है? उस निरंतर चलने वाली दीर्घकालीन प्रक्रिया से होता है जिससे देश की न केवल वास्तविक राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय बढ़ती है, बल्कि देश में आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक तथा बहुआयामी लाभकारी परिवर्तन होते हैं। आर्थिक विकास के अंतर्गत राष्ट्रीय आय की मात्रा में परिवर्तन के साथ साथ देश में संरचनात्मक तथा संस्थागत परिवर्तन होते हैं। व्यापक अर्थ में किसी भी देश के आर्थिक विकास का आशय मानवीय आवश्यकताओं की संतुष्टि व क्षमता में वृद्धि है। और चूँकि लगातार लोगों की आवश्यकताएँ बढ़ती जा रही हैं, डिमांड बढ़ती जा रही है, आवश्यकताएँ बढ़ रही है, लेकिन क्षमता नहीं हो पा रही, संतुष्टि नहीं मिल पा रही है, तो यही होता है एक प्रकार से आर्थिक विकास जो है लगातार जो हो रहा है। प्रोफेसर लुइस महोदय कहते हैं कि आर्थिक विकास का अर्थ प्रति व्यक्ति उत्पादन की वृद्धि से लगाया जाता है। बिल्कुल ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन।
चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। इकतीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, आर्थिक समृद्धि से क्या आशय है बताएँ। तो आर्थिक समृद्धि का मतलब क्या होता है? समृद्धि, तो इससे हमारा अभिप्राय राष्ट्रीय आय या उत्पादन में दीर्घकालीन वृद्धि होती है, यानी लंबे समय तक अगर राष्ट्रीय आय बढ़ी रहे या उसमें वृद्धि होती रहे, लगातार उत्पादन की प्रणाली में बदल बदलाव होता रहे, उसमें एक प्रकार से उसकी क्वालिटी चेंज होती रही, उसकी क्वांटिटी चेंज होती रही उत्पादन के साधनों की। अतः आर्थिक समृद्धि में केवल इस बात पर ध्यान दिया जाता है कि क्या किसी समय अवधि में या काल अवधि में इसके पहले की कालावधि, कालावधि माने होता है समय की टाइम जो होता है, मतलब एक प्रकार से समय जो होता है, अवधि माने होता है एक प्रकार से समय, और काल अवधि मतलब एक प्रकार वही उसका मतलब भी समय होता है। कालावधि मतलब किसी निश्चित समय में, ठीक है, ऐसे बोल सकते हैं। तो इसके पहले की कालावधि की तुलना में मात्रा की दृष्टि से अधिक उत्पादन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, यानी कि पहले कितना उत्पादन होता था, आज कितना उत्पादन हो रहा है, अगर आज ज़्यादा हो रहा है उससे तो आर्थिक समृद्धि इसी को बोलते हैं। आर्थिक समृद्धि एक परिमाणात्मक संकल्पना होती है। प्रोफेसर चार्ल्स किंडलबर्गर, इन्हों इन्होंने कहा एक प्रकार से, तो प्रोफेसर चार्ल्स किंडलबर्ग महोदय ने कहा कि आर्थिक समृद्धि का अर्थ आर्थिक उत्पादन से है, और आर्थिक उत्पादन पहले कैसा था आज कैसा है, तो उसमें एक प्रकार से एक प्रक्रिया के तहत विकास हुआ। इसीलिए मैंने शुरुआत में बताया कि दीर्घकालीन वृद्धि होती है उत्पादन में, तो उसी को एक प्रकार से हम बोल सकते हैं आर्थिक समृद्धि, या एक प्रकार से राष्ट्रीय आय में जब वृद्धि होती है तो उसको बोलते हैं आर्थिक समृद्धि। ठीक है, समझ रहे हैं ना। अगला क्वेश्चन बत्तीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है सार्वजनिक व्यय का प्रभाव बताइए। बढ़िया प्रश्न है, सार्वजनिक व्यय क्या होता है, इसका प्रभाव क्या पड़ता है, इफेक्ट क्या है। तो प्राचीन अर्थशास्त्रियों का यह विचार था कि सार्वजनिक व्यय अनुत्पादक होते हैं, परंतु यह विचार आज ठीक नहीं माना जाता है कि सार्वजनिक वस्तुएं जो होती हैं वह अनुत्पादक होती हैं। ठीक है, कीन्स महोदय सार्वजनिक व्यय के द्वारा प्रभावपूर्ण मांग में वृद्धि करके उत्पादन, आय व रोजगार का स्तर ऊंचा उठाया जा सकता है। अतः सार्वजनिक व्यय का प्रत्यक्ष प्रभाव समाज पर पड़ता है। सार्वजनिक व्यय के आर्थिक प्रभावों का अध्ययन तीन शीर्षकों के अंतर्गत हम कर सकते हैं। वो कौन कौन से तीर्थ एक प्रकार तीन शीर्षक हैं। पहला तो है एक प्रकार से सार्वजनिक व्यय के प्रभाव में पहला है सार्वजनिक व्यय का उत्पादन पर प्रभाव, ठीक है, सबसे पहली बात। दूसरी सार्वजनिक व्यय का वितरण के पर प्रभाव, तीसरा सार्वजनिक व्यय के अन्य प्रभाव। ये तीन प्रभाव जो होते हैं सार्वजनिक व्यय पर पड़ते हैं, खास करके कौन कौन से, उत्पादन पर प्रभाव, अगर उत्पादन पर प्रभाव पड़ेगा तो सार्वजनिक व्यय पर प्रभाव पड़ेगा, वितरण पर प्रभाव पड़ेगा तो सार्वजनिक व्यय पर जरूर प्रभाव पड़ेगा, अगर और भी कोई प्रभाव होगा तो सार्वजनिक व्यय पर जरूर पड़ेगा। ठीक है, तो ये होगा सार्वजनिक व्यय के प्रभाव जो कि मैंने आपको बताए।
आगे देखिए अगला क्वेश्चन आपका तैंतीस नंबर प्रश्न है, पूरक बजट को परिभाषित कीजिए। पूरक बजट क्या होता है? तो कभी-कभी क्या होता है, किसी सिचुएशन में, किसी विशेष परिस्थिति में आ, क्या होता है, किसी विशेष परिस्थितियों के कारण से वार्षिक बजट में स्वीकृति राशि का संपूर्ण व्यय वर्ष समाप्ति से पहले समाप्त हो जाए। मान लेते हैं कि एक साल का बजट हमने तैयार किया था, ठीक है, और एक साल नहीं बल्कि दस ही महीने एक प्रकार से अगर हमारा बजट चला और बाकी पैसा ख़त्म हो गया, तो तत्कालीन बजट बनाने के लिए हम क्या करते हैं, उसी को पूरक बजट कहते हैं, ताकि बजट पूरा हो जाए, ठीक है। तो खास करके कभी-कभी किसी विशेष परिस्थितियों के कारण से वार्षिक बजट में स्वीकृति राशि का संपूर्ण जो व्यय होता है वर्ष समाप्ति से पहले हो जाता है और ऐसी मदों का पुनर्वित्तीय मतलब पुनर्वृत्तीय करने हेतु पूरक बजट लाया जा सकता है। देश में संसद के शीतकालीन अधिवेशन जो नवंबर अधिवे नवंबर में होता है, नवंबर अधिवेशन के नाम से जाना जाता है, उसमें पूरक बजट का प्रस्तुत मतलब पूरक बजट प्रस्तुत किया जाता है और पूरक बजट एक प्रकार का सहायक बजट बजट माना जाता है। तो एक प्रकार से पूरक बजट मान लेते हैं कि आपने बनाया कि भाई इतने समय तक हम इतना कर ले जाएंगे, लेकिन आप उतना नहीं अगर कर पा रहे हैं तो आप एक प्रकार से दूसरा बजट पास करके जितना समय बच रहा है उसके लिए अलग से बजट आप बना करके उसी में मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। ये होगा पूरक बजट, कॉम्प्लीमेंट बजट। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, चौंतीस नंबर प्रश्न आप देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से। प्रश्न क्या है आपका? प्रश्न है कार्यशील वित्त को परिभाषित कीजिए। कार्यशील, तो प्रोफेसर बलजीत सिंह जी कहते हैं विकासशील देशों के संदर्भ में कि कार्यशील वित्त के नए नए जो दृष्टिकोण होता है उनका प्रतिपादन करते हैं और इनके अनुसार कार्यशील वित्त यानी एक्टिवेटिंग फाइनेंस जिसको बोलते हैं, कार्यशील वित्त, वह सिद्धांत जो खास करके आ, वह सिद्धांत है, एक प्रकार से प्रिंसिपल है एक, जिसके अनुसार क्या होता है, हम वित्तीय विधियों को क्रिया की कसौटी पर कसते हैं और संक्षेप में राजकोषीय नीति जो होती है वो साधनों की गतिशीलता बनाए रखने तथा आर्थिक विकास में जो भूमिका होती है उसे कार्यशील वित्त कहा जाता है, ये कहा जा सकता है, ठीक है। तो ये कार्यशील वित्त हो गए जिसके बारे में हमने आपको बताया। आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। एक बार फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिल जाए और आप आसानी से अपनी एक प्रकार से पढ़ाई भी कर सकें। अगला प्रश्न आप देखिएगा, एक मिनट, चले प्रश्न आपका पैंतीस नंबर दिया गया है कि प्राथमिक घाटा किसे कहते हैं। प्राथमिक घाटा जिसको आप प्राइमरी लॉस बोलते हैं, ठीक है। तो प्राइमरी घाटा या प्राथमिक घाटा किसे कहते हैं बताइए सभी लोग फटाफट से। तो राजकोषीय घाटे से जब सरकार के ब्याज भुगतान को निकाल दिया जाता है, किससे? जो राजकोषीय घाटा उसका जो एक प्रकार से उस घाटे से सरकार का जो ब्याज है उसकी भुगतान को निकाल दिया जाता है, तब जो शेष घाटा बचता है उसे ही क्या बोलते हैं? उसे प्राथमिक घाटा बोला जाता है। जैसे प्राथमिक घाटा का सूत्र क्या लिखेंगे? प्राथमिक घाटा बराबर राजकोषीय कोटा राज सॉरी प्राथमिक घाटा बराबर क्या होता है? राजकोषीय टाट घाटा या फिर ब्याज भुगतान, मतलब उसमें से ब्याज को माइनस कर देंगे तो ब्याज का भुगतान जो है उसमें से माइनस कर देंगे राजकोषीय घाटे से, तो आपका निकल आएगा प्राथमिक घाटा। ठीक है, समझ रही हैं? समझ रहे हैं? बिल्कुल। चले अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, छत्तीस नंबर क्वेश्चन आप देखिएगा, राजकोषीय नीति या बजट नीति को परिभाषित कीजिए। तो राजकोष या सरकारी बजट को प्रबंधित व विनियमित करने संबंधी नीति को हम क्या बोलते हैं? राजकोषीय नीति या बजट की नीति बोलते हैं, जो कि एक विनियमित होती है, प्रतिबंधित होती है। सरकारी बजट जो होता है क्या होता है? राजकोषीय जो नीति या सरकारी बजट नीति जो होती है उसके द्वारा क्या होता है? इसके द्वारा क्या होता है? व्यय, करारोपण, ऋण व बजट निर्माण से संबंधित सरकारी क्रियाओं को राजकोषीय क्रियाएं ही तो कहा जाता है। और जब इन क्रियाओं का उद्देश्य पूर्ण उपयोग, आर्थिक स्थायित्व, द्रुतगामी आर्थिक और पूर्ण रोजगार की प्राप्ति के लिए किया जाता है तो उसे राजकोषीय नीति हम कहते हैं। तो राजकोषीय नीति क्या है? राजकोष या राजकोष सरकारी बजट जिसको आप बोलते हैं, तो एक प्रकार से प्रतिबंधित, मतलब इस सरकारी बजट को प्रतिबंधित करती है, विनियमित करती है। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा छत्तीस के बाद में अगला प्रश्न आपका आ चुका है, सैंतीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सैंतीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है, वित्त आयोग से आप क्या समझते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो भारत में केंद्र और राज्य दोनों सरकारों की बात की है तो इनके बीच में, इनके मध्य दोनों सरकारों के राज्य और केंद्र सरकार, भारत की मैं खास करके बात कर रहा हूँ वित्त आयोग के संदर्भ में। तो भारत में केंद्र व राज्य सरकारों के मध्य वित्तीय संसाधनों का उचित वितरण करने के संबंध में वित्त आयोग का जो प्रावधान है संविधान के अनुच्छेद 280 में किया गया है। और इस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति प्रत्येक पाँच वर्ष पर वित्त आयोग की नियुक्ति करेगा, जो वित्तीय संसाधनों के वितरण की सिफारिश करेगा। ठीक है, तो ये वित्त आयोग के बारे में कुछ मैंने बताया। वित्त आयोग क्या है? वित्त आयोग क्या है? वित्तीय संसाधनों का उचित वितरण करने के संबंध में एक प्रकार से आ, उसका मतलब इनका काम है।
ओके, तो वित्त आयोग क्या है? वित्त आयोग भारत और केंद्र रा-, व राज्य सरकारों के बीच जो वित्तीय संसाधन है उनका उचित वितरण करने के संबंध में वित्त आयोग के बारे में उसी, उसी को वित्त आयोग बोलते हैं। और एक सौ, मतलब दो सौ अस्सी अनुच्छेद जो संविधान का है उसमें खास करके इस अनु-, इसके बारे में बताया गया है कि राष्ट्रपति प्रत्येक पाँच वर्ष पर वित्त आयोग की नियुक्ति करेगा जो वित्तीय संसाधनों के वितरण की सिफारिश करेगा। तो ये हो गया आपका एक प्रकार से बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, अ, जो क्वेश्चंस थे और उनके आंसर्स थे जिसके बारे में हमने चर्चा करी। ठीक है, बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोगों ने देखा इस वीडियो को। एक बार सभी लोग वीडियो को शेयर और लाइक कर दीजिएगा। और कल आप लोगों ने देखा होगा महासंग्राम revision class 2023 की परीक्षाओं के लिए एजुकेशन का, इसका पार्ट टू जल्द ही आ जाएगा, चिंता करने की आपको आवश्यकता नहीं। पार्ट वन देख लीजिएगा तो बहुत ही हेल्पफुल होगा आपके लिए। ओके, तो एजुकेशन शिक्षा का मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य आपको, ठीक है, शिक्षा का मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य आपको पढ़ना पड़ता है। एजुकेशन में जब आप BA 4th semester में होते तो इसका भी model paper mahasangram video दे चुका हूँ। model paper अभी तक नहीं दिया है एजुकेशन का, मैं जल्द ही दे दूँगा, हो सकता है कल तक मैं दे दूँ। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार बनाए रखिएगा। इसके अलावा शिक्षा शास्त्र का भी आप देखिएगा, शिक्षा शास्त्र, सोशियोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री आपका होगा, मेडिवल हिस्ट्री और एंशिएंट हिस्ट्री, ये सारे के सारे जो सब्जेक्ट है इन सभी की वीडियोज़ आप हमारे चैनल पर पा सकते हैं प्लेलिस्ट में। तो आप प्लेलिस्ट में विजिट करिए जा करके और आसानी से अपनी परीक्षा की तैयारी करिए। मैं आपको बता दूं कि भाई जिस भी विश्वविद्यालय का क्वेश्चन पेपर होगा आप लोग हमारे नंबर पर इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ, इसी व्हाट्सअप नंबर पर आप लोग क्या करोगे, एसएमएस कर दीजिएगा। आप किसी भी विश्वविद्यालय से आपका पेपर होता है तो आप, आप अपना पेपर फ़ोटो बढ़िया तरीके से खींच करके, अगर हो सके तो सीरियल से पीडीएफ बना करके भेज दें। अगर ऐसा नहीं संभव है तो आप फ़ोटो ही बढ़िया क्लियर करके, अगर ऑब्जेक्टिव है तो आपको पीडीएफ ही भेजनी चाहिए, क्योंकि जो, अ, वैसे प्रश्न होते हैं तो उसमें फिर दिक्कत होती है। ठीक है, तो आप लोग क्या करेंगे, पेपर जो भी होगा आपका वो इसी नंबर पर इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ, इसी पर आप लोग शेयर कर दीजिएगा, व्हाट्सएप कर दीजिएगा। ठीक है, धन्यवाद, मिल-, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार बनाए रखिएगा। Good night, I love you.